आप घर बैठे करना चाहते हैं केक का बिजनेस या सिर्फ घर के लिए केक बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो में देखें कि हम कम बजट में आखिर क्या-क्या सामान खरीद सकते हैं। लीजिए पेन और बनाइए अपनी लिस्ट। अब हम स्टार्ट करते हैं प्रीमिक्स से। ये रेड वेलवेट का प्रीमिक्स है जो पाव किलो के पैकेट में है। वैनिला प्रीमिक्स है जो मैंने एक केजी लिया है। और तीसरा आता है चॉकलेट प्रीमिक्स, इसका मैंने फाइव के जी का पैकेट लिया है जो मैंने उसे ओपन करके एक एयर टाइट कंटेनर में रख दिया है। आप इसे मार्केट से पाव किलो, एक किलो, दो किलो या पूरी पाँच किलो का पैकेट भी ले सकते हैं। इस प्रीमिक्स में भी बहुत सारे ब्रांड होते हैं। इस पैकेट पर उसकी प्राइस प्रिंट नहीं की गई, लेकिन ये कुछ 750 या 800 रुपये में मिलता है। अगर आप बिज़नेस करना चाहते हैं या बिज़नेस करते तो आप इसे पाँच किलो के पैकेट को ख़रीदें, वरना एक किलो पाव किलो के पैकेट ही आप लीजिए। इसकी एक्सपायरी छः महीने तक होती है और इसे किसी फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिए। प्रीमिक्स का केक कैसे बनाते हैं ये हम अगले वीडियो में देखेंगे। अब नेक्स्ट है शुगर स्प्रिंकल चोको चिप्स। ये वाइट चोको चिप्स है, इसके भी छोटे पैकेट आते हैं, बड़े पैकेट आते हैं। आपको जितना चाहिए उतना आप ले सकती है। ये कुछ पंद्रह पंद्रह रुपीज़ के पैकेट होते हैं। इसमें फुल वाइट चोको चिप्स आते हैं, ब्लैक आते हैं और दोनों के कॉम्बिनेशन के भी आते हैं। मेरे पास एक पूरा पैकेट है, मैं आपको बाद में दिखाती हूँ। ये गोल्डन कलर के मनी है, ये देखिए सिल्वर कलर के मनी है, एक केक के ऊपर सजाने के लिए। ये मिक्स कलर के मनी है, ये रेड हार्ट शेप के हैं, ये भी मिक्स कलर की वर्मिसेली है। और ये देखिए इसमें तो मोती जैसे लगते हैं शुगर स्प्रिंकल, एक केक पर बहुत अच्छे लगते हैं। इसमें भी बहुत सारे कलर आते हैं। बीस तीस रुपए में पैकेट मिल जाते हैं। और ये सब इडिबल है, इसे खाने के बाद हमें कुछ नहीं होगा। ये देखिए ये सेम एक ही कलर के वाले।
अब हम चॉकलेट वर्मिसली देखेंगे। ब्लैक फॉरेस्ट केक पर सजाने के लिए बहुत अच्छी लगती है। देखिए, इसे और भी कलर्स में आती है और इसे भी हम एयर टाइट कंटेनर में रखेंगे। इस शुगर स्प्रिंकल को भी आपको रूम टेम्परेचर पर ही रखना है, फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, इसे डार्क कलर्स में भी आते हैं और मेरे पास और कुछ कार्टून शेप्स के भी है। ये देखिए, ये कलरफुल कार्टून के शेप्स में है। ये देखिए, मेरे पास येलो वर्मिसली भी है। ये पैकेट कुछ सेवेंटी फाइव रुपीज़ में मिलता है। इससे भी आप केक सजा सकते हैं। ये चॉकलेट वेफर स्टिक्स का डिब्बा है। ऐसे ही स्ट्रॉबेरी का आता है। आप इसे दस रुपए के दो तीन मिलते हैं, वैसे भी ले सकते हैं या पूरा डिब्बा भी ले सकते हैं। ये डिब्बा कुछ नाइन्टी रुपीज़ में आता है और इसे इसमें फिफ्टी टू सिक्सटी स्टिक्स होती है। इसे भी रूम टेम्परेचर पर ही स्टोर करें, फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम टीन देखते हैं। कुछ छः केक टिन है मेरे पास, square, heart shape, round shape. ये पाव किलो के केक का टिन है जो टू इंच हाइट है इसकी और फाइव इंच डायमीटर है, फाइव बाई टू का है। इसमें पाव किलो का केक होता है और ये आधा किलो का है, ये टू बाय छः का है। आप इसमें आधा किलो कर सकते। ये मेरा एक किलो का है जो एट बाय थ्री है, जिसकी थ्री इंच हाइट है। इसमें एक किलो का बनता है और इसमें मेरा डेढ़ या दो किलो का बनता है। ये नाइन इंच बाय थ्री है। ये हुए मेरे राउंड शेप वाले केक टिन। ये मेरा हर्ट शेप का है, आधा किलो केक का। ये छः बाय टू का है और ये स्क्वायर मेरा एक किलो का है जो एट बाय टू का है। एल्यूमिनियम के केक टिन बेकिंग के लिए अच्छे होते हैं। इसे आप पैन में कर सकते हैं या ओवन में भी कर सकते हैं। अब हम देखेंगे टर्न टेबल। ये मेरा टर्न टेबल है जो कि मैंने प्लास्टिक का लिया था। इसमें प्लास्टिक का आता है, मेटल का आता है और फाइबर का आता है, स्टील का भी आता है। आ, कुछ कुछ टर्न टेबल आधे किलो के केक के हिसाब से बनाए जाते हैं, कुछ एक किलो के हिसाब से बनाए जाते हैं। आप जब भी ले तो एक किलो के हिसाब से ही ले। ये प्लास्टिक के टर्न टेबल का प्रॉब्लम ये है कि इसे जितना घुमाया जाए उसके बाद ये दो तीन राउंड ही घूमता है। तो इसे मैं फिर से उस बॉक्स में रख देती हूँ।
CakeMaterial में जो इम्पोर्टेंट मटेरियल है और नेक्स्ट है इलेक्ट्रिक बीटर मशीन। ये रही मेरी इलेक्ट्रिक बीटर मशीन। मेरी मशीन बजाज कंपनी की है। ये उसके दो रॉड और मशीन। ये देखिए मेरी मशीन 250 वैट की है और आप कम से कम 250 वैट की ही मशीन खरीदें। इससे कम वैट की मशीन से आपकी क्रीम जल्दी नहीं बनेगी और अगर क्रीम आपकी जल्दी नहीं बनी तो आपकी क्रीम केक बनाते बनाते वक्त ही पूरी पिघल जाती है। इसे मैं आपको चालू करके भी दिखाती हूँ। इसके बटन है, स्पीड बटन है एक दो तीन, हम लगा कर देखते हैं। स्टार्ट करने के बाद आपको आवाज़ से स्पीड का अंदाज़ा आ जाएगा। मैंने धीरे धीरे स्पीड को बढ़ाया भी है। इस रॉड को निकालते वक्त इसे यहाँ से निकालते हैं। आपको कम से कम 250 वैट की मशीन लेनी है और उसकी प्राइस 2000 से स्टार्ट होती है। किसी भी अच्छी कंपनी के आप ले सकते हैं। इससे केक की क्रीम व्हिप करते हैं और इसे मैंने वापस रख दिया। ये मेजरिंग कप्स है, इससे हम प्रीमिक्स WhippingCream मेजर करते हैं। आधे किलो केक को, पाव किलो केक को हमें कितने लेने हैं इस कप्स के हिसाब से हम लेते हैं, इसलिए इसका होना भी आपके पास ज़रूरी है। इस कप में भी 250 एम एल, दो सौ चालीस एम एल, दो सौ एम एल ऐसी तीन वैरायटी में आता है। आप लेते वक्त 250 एम एल का ही ले। और ये स्क्रैपर है तीन मेरे पास। केक की फ्रोस्टिंग होने के बाद इससे डिज़ाइन करते हैं हम। इसमें और भी आते हैं और ये कुछ कॉलेज के पुराने आईडी और एटीएम कार्ड जिनका मैं यूज़ नहीं करती, इससे भी मैं फ्रोस्टिंग करती हूँ। आप पत्ता भी ले सकते हो, जो खेलने के पत्ते होते हैं वो भी ले सकते हैं। ये नाइफ मैंने ख़रीदा है सिर्फ आ, केक को बेस पर रखने के लिए। कभी-कभी फ्रोस्टिंग के लिए भी मैं इसका इस्तेमाल करती हूँ, गनाश लगाने के लिए। और ये है फूल बनाने का स्टैंड, इससे हम इसे घुमाकर इस यहाँ पर फूल बनाते हैं और फूल बनने के बाद हमें एक कैंची की ज़रूरत होती है जिससे हम फूल को काट कर केक पर रखते हैं।
और ये दोनों चीज़ मैं घर के इस्तेमाल करती हूँ। इससे केक को, स्पंज को काटने के लिए, उसकी स्लाइस करने के लिए। और इससे मैं चॉकलेट का क्रश निकालती हूँ, ब्लैक फॉरेस्ट केक और किसी केक पर सजाने के लिए चॉकलेट को इससे ही काटती हूँ। ये बटर पेपर, आप अगर बिगनर है तो बटर पेपर के साथ भी कर सकते हैं, बिना बटर पेपर के भी कैसे करते हो हम अगले वीडियो में देखेंगे। और ये मेरे पाइपिंग बैग है। आपका बिजनेस हो या आप करना चाहते हो तो ये पूरा पैकेट खरीदे, या फिर दस रुपए के दो या तीन या चार पाँच हर एक शॉप में अलग होता है, वैसे मिलते हैं। आप पाइपिंग बैग को रीयूज़ भी कर सकते हैं। किसी भी लिक्विड सोप से वॉश करके उसे सुखा कर यूज़ कर सकते। मैं भी दरअसल ऐसे यूज़ करती हूँ, एक दो बार यूज़ करने के बाद मैं इसे फेंक देती हूँ। ये स्टिक्स है, आ, मैंने पूरा पैकेट ख़रीदा था। आप वो दस रुपए की दो मिलती है, आप ले सकते हैं, क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है केक को आ, बेक हुआ है या नहीं देखने के लिए। आप नाइफ़ से ना देके, आप नाइफ़ डालेंगे तो उतना बड़ा छेद होगा और एयर अंदर जाएगी, आपका केक बैठ सकता है, इसलिए आप स्टिक से ही चेक करें। अब हम नोज़ल्स देखेंगे। ये मेरा नोज़ल्स है जिससे बहुत बड़ा गुलाब भी बनता है और इससे बॉर्डर भी बनती है। ये कुछ रशियन नोज़ल्स है मेरे। ये भी फ्लावर का है और मेरे पास तीन चार है जिससे हम फ्लावर बना सकते हैं। आप कोई भी दो तीन नोज़ल से भी केक का स्टार्ट कर सकते हैं बिज़नेस। ये देखिए, सारे मेरे फ्लावर बनाने के हैं। ये कुछ स्टार नोज़ल से, ये बड़ा वाला स्टार नोज़ल से, ये क्लोज स्टार नोज़ल से, ओपन स्टार नोज़ल से, और ये भी क्लोज वाला है जो कि बड़ा है। इसमें से दो और एक फ्लावर का तीन और एक पान का, ऐसे चार नोज़ल्स आप ले सकते हैं। बास्केट वाला हुआ नोज़ल्स, एक ग्रास का नोज़ल्स हुआ जिससे हम ग्रास निकाल सकते हैं। ये पान का नोज़ल्स है जो अभी मैंने आपको बोला। ये भी कुछ स्टार नोज़ल है, छोटा वाला, बहुत छोटा वाला है। ये भी पान का नोज़ल्स है। ये बॉर्डर का नोज़ल्स है और ये जिससे हम केक पर नाम लिख सकें। ये मेरे नोज़ल्स है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये वाइट चोको चिप्स का जो मैं आपको दिखाने वाली थी। ये फ्रेश क्रीम है जिसे हम गनाश बनाने में इस्तेमाल करते हैं। तो इसकी छोटे बॉटल भी आप ख़रीद सकते हैं। और ये मेरे पास दो कंपनी के WhippingCream है। एक ट्रोपोलाइट है जो डेढ़ सौ रुपये की एक लीटर आती है। इसमें पाँच केक बनते हैं और एक क्रीमी व्हिप है, ये कुछ वन थर्टी तक मिलती है। इसे मैं केक में यूज़ नहीं करती, लेकिन वो कैसे स्टोर करते हैं आपको दिखाने के लिए मैं इसे लाई हूँ। इसे ऐसे या फिर रबर से पैक कर के फ्रीज़ में रखिए, फ्रीज़र में रखिए और आप जब इसे इस्तेमाल करना चाहते हैं तभी इसे फ्रीज़र से निकाल लीजिए। ट्रोपोलाइट, सिल्वर मार्क ऐसे बहुत सारे कंपनीज होती है। फ्रेश क्रीम डेयरी क्रीम होती है और ये ट्रोपोलाइट नॉन डेयरी क्रीम होती है। फ्रेश क्रीम हम कुकिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ट्रोपोलाइट नहीं यूज़ कर सकते। ट्रोपोलाइट को हम कुक नहीं कर सकते। एक क्रीमी व्हिप जल्दी हार्ड नहीं बनती, इसलिए इसे मैं आइसक्रीम में इस्तेमाल करती हूँ, केक पर इस्तेमाल नहीं करती। आप WhippingCream को किसी भी एयर टाइट कंटेनर या किसी भी कंटेनर में मत निकाल कर रखिए, इसे इसी बॉक्स में रखिए। अब हम देखेंगे वाइट कोल्ड ग्लेज। मैंने इसके कोई बड़े डब्बे नहीं लिए, छोटे-छोटे पचास पचास रुपए के डब्बे लिए हैं। और ये मेरा न्यूट्रल जेल का डिब्बा, इसे भी फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये भी रूम टेम्परेचर पर अच्छे रहते हैं। ये मेरे जे कलर है, जे कलर की पांच बोतल है मेरे पास। ये वॉयलेट कलर की है, एक कोल्ड ब्लैक है, ये पिंक है, ये देखिए पिंक है, एक रास्पबेरी रेड है और एक टोमेटो रेड है। जेल कलर को आपको रूम टेम्परेचर पर ही रखना है, इसे किसी भी कलर को फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये हुए मेरे जेल कलर। अब देखते हैं हम इमल्शन। मेरे पास तीन ही इमल्शन है। ये कलर की बॉटल है, शायद गलती से आ गई यहाँ। और ये मेरे इमल्शन, ये मेरा मैंगो इमल्शन है। इमल्शन मतलब उसमें कलर भी होता है और इंसेंस भी होता है। ये मेरा ऑरेंज का है और ये मेरा स्ट्रॉबेरी है।
ये कुछ तीस चालीस रुपए तक ये बॉटल्स आती है। मेरे पास शायद एक और भी था। और ये मेरे सारे इंसेंस, इसमें कुछ कुछ डबल भी है, जैसे कि vanilla butterscotch, vanilla butterscotch और पान मसाला है मेरे पास, इलायची का फ्लेवर है, पाइनएप्पल है। ये देखिए पान मसाला। ये हुए मेरे सारे इंसेंस। ये भी हम रूम टेम्परेचर पर ही रखेंगे। और ये सारे मेरे कलर्स हैं। ये इसमें ब्लू कलर है, पिंक है, लाइट पिंक है, रासबेरी रेड है, टोमेटो रेड है, ग्रीन है, येलो है,
चॉकलेट है।
एक सैफरॉन कलर है, एक ऑरेंज रेड कलर है। इसमें भी मेरे पास दो कंपनी के, एक पेपिलोन का है और एक कुछ थ्री लीव्स कंपनी का है। दोनों ही कंपनी अच्छी है। ये कलर्स भी मैं रूम टेम्परेचर पर ही रखती हूँ। आप स्टार्ट में पिंक, रेड, येलो और ग्रीन भी ले सकते हैं सिर्फ। और एक ग्लिटर है मेरे पास एक, इसकी प्राइस कुछ वन फिफ्टी रुपीज़ थी। इसे एक साल हुआ है, मैंने एक दो बार ही इसे यूज़ किया है। ये भी मैं रूम टेम्परेचर पर ही रखती हूँ। और एक लीटर भी एडिबल है। एक गोल्डन डस्ट, ऐसी सिल्वर डस्ट भी आती है। ये मैंने अभी अभी लिया है। इसकी प्राइस वन एटी रुपीज़ है। इसे भी हम रूम टेम्परेचर पर ही रखेंगे। अब हम देखते हैं compound. A dark, a milk, a white compound है। इसकी प्राइस भी इंक्रीज़ हो जाती है। सबसे कम प्राइस डार्क की होती है, उससे ज़्यादा मिल्क और इसके ज़्यादा वाइट। ये सब 400 ही ग्राम के हैं। मैं आपको इसकी प्राइस दिखाती हूँ। ये कुछ वन एटी फाइव रुपीज़ का है, एटी फाइव रुपीज़ का है। ये वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का है मिल्क का। और ये वाइट है वन फिफ्टी रुपीज़ का। ये मोरडे कंपनी का है और ऐसे और दो तीन कंपनीज भी है, लेकिन मेरे पास अवेलेबल हमारे यहाँ के शॉप में मोरडे ही है। ये डार्क कंपाउंड है जिसका कलर डार्क है। अब आप मिल्क कंपाउंड का कलर भी देखें, मेरे पास ये पाकिट खुला ही है। ये देखिए ऐसा कलर, वो जो वाइट कंपाउंड है वो पूरा वाइट होता है। इसे हमें फ्रिज में नहीं रखना है, इसे हमें किसी भी एयर टाइट पॉकेट बैग्स में पैक करके किसी भी उसके बाद फिर इसे एयर टाइट कंटेनर में रखना है।
लेकिन जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है वहाँ पर आप इस कंपाउंड को नहीं रख सकते, ये ख़राब हो जाएगा। इस कंपाउंड को हम यूज़ करते हैं गनाश बनाने के लिए, इसका क्रश निकालकर ऊपर से केक पर सजाने के लिए या फिर चॉकलेट्स बनाने के लिए। अब सबसे लास्ट केक का पैकिंग। अब पैकिंग मटेरियल देखेंगे। ये बेस है राउंड शेप में, स्क्वायर शेप में, और ये नाइफ है। दस का बंडल भी आता है और दस बन दस नाइफ का पाँच बंडल, ऐसे पचास नाइफ्स का एक बॉक्स होता है। आप वो भी खरीद सकते हैं या फिर ऐसे दस का बंडल आता है वो भी खरीद सकते हैं। कुछ सिक्सटी टू सेवेंटी रुपीज़ में आपको पचास नाइफ्स मिल जाती है। अब हम देखते हैं बेस। ये कुछ बेस है स्क्वायर और राउंड शेप के। ये बॉक्स देखिए, ये बॉक्स है नौ बाय नौ और इसकी विड्थ है फोर, तो उस पर हमें बेस भी उतना ही चाहिए नौ बाय नौ का। ये आधा किलो का है, इसमें आधा किलो का केक बैठ सकता है। और ये पाव किलो का बॉक्स है एक मेरे पास। इस पर देखिए इसकी लेंथ विड्थ है seven by seven. Base round में आते हैं, स्क्वायर में आते हैं, लेकिन हैंडलिंग के लिए इजी पड़ते हैं स्क्वायर वाले ही बेस। पाव किलो के आ, मिलते हैं, सेवन बाय सेवन से स्टार्ट होते हैं, एक किलो के, आधे किलो के, नाइन इंच, दस inch, eight inch, eight inch के भी आधा किलो के मिलते हैं। एक CakeMaterialIntroduction का वीडियो अगर आपका केक बिजनेस और केक क्लास के लिए हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. अब मिलते हैं केक क्लास के अगले वीडियो में। See you soon.